हे गाइस, देखो कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो चलना स्टार्ट किए हैं, याद रखिए अभी अभी चलना स्टार्ट किए हैं धीरे धीरे। हालांकि आने वाले दिनों में बहुत ऊपर जाने वाले हैं, बहुत का मतलब समझो कि एक काफ़ी अच्छा प्रॉफिट निकाल के देने वाला है। देखो स्टॉक Market है तो एग्जैक्ट तो मैं नहीं बोल सकता कि हाँ भाई यहाँ जाके रुक जाएगा, यहाँ जाके रुक जाएगा, यहाँ जाके रुक जाएगा, यहाँ जाके रुक जाएगा। देखो अच्छी कंपनी अच्छी होती है, है कि नहीं है? अच्छी कंपनी अगर आप खरीदते हो तो लंबे समय में वो कभी रुकता ही नहीं है, बस चलता रहता, चलता रहता, चलता रहता, चलते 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 ऊपर चला जाता है। तो ये चीज़ होता है अच्छी कंपनी का निशानी होता है। और मुझे पता है कि ये वीडियो बहुत सारे लोग नहीं देखने वाले हैं, क्योंकि देखो जो स्टॉक प्रॉफिट देने वाला होता है वो लोग नहीं देखते हैं, और जो स्टॉक ज़्यादा प्रॉफिट नहीं देने वाला होता है या लॉस देने वाला होता है वो वीडियो ज़्यादातर लोग देखेंगे। मैं इतने सालों से वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन ये चीज़ें जो है कॉमन मैंने नोटिस किया ज़्यादातर लोगों पे ऐसा होता है, ठीक है। तो कंपनी का नाम मैं आपको पहले दिखा देना चाहता हूँ, Vinny Overseas Ltd, Vinny Overseas Ltd 178.90 में मिल रहा है। ध्यान से सुना आपने, नहीं सुना तो आप देख लो यहाँ पर, अब दिखाई दे रहा होगा, अब आप चीज़ें समझ में आ गया होगा। देखो हर चीज़ खुल के बोलना थोड़ा गलत होता है, कभी-कभी चीज़ों को इशारों में समझाना पड़ता है लोगों को, है कि नहीं है? तो ये स्टॉक है जो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट निकाल के देगा फ्यूचर में। लेट होने वाले लोगों के लिए आपको पता है कि स्टॉक Market में जगह नहीं है, वो लोग महंगे में ख़रीदते हैं और सस्ते में बेचते हैं, उल्टा काम करते हैं वो लोग। 181 करोड़ का कंपनी है जिसमें 14 करोड़ का डेट है कंपनी के पास, 14 करोड़ का डेट है, 71% प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी है। और ये कंपनी जो है वो टेक्सटाइल के लिए कंपनी काम करती है। ये यहाँ पर आप देख सकते हो टेक्सटाइल के लिए कंपनी काम करती है। देखो टेक्सटाइल में आ, क्या बोलते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से कभी भी कुछ भी अच्छी खबर आ सकती है टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बढ़ाने के लिए, क्योंकि टेक्सटाइल ये देख लीजिए कंपनी का अपना प्रोडक्ट बताया जा रहा है। ये कंपनी जो है जीन्स वाले कपड़े बनाती है, जीन्स वगैरह बनाती है, तो ये कंपनी का समझ लीजिए कि ये एक बेनिफिट है यहाँ पर। और एक चीज़ मैं बताता हूँ कि टेक्सटाइल से लोगों को रोज़गार मतलब एम्प्लॉयमेंट बहुत मिलता है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, तो टेक्सटाइल में कम से कम हम ये सारी चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। और क्या हुआ कि टेक्सटाइल में गवर्नमेंट भी काफ़ी ज़्यादा बजट में भी ध्यान देती है, बजट में मतलब सरकार जो है ध्यान देती है, बजट में भी इसका एक पॉइंट होता है, एक मुद्दा होता है, इसके ऊपर भी डिस्कस किया जाता है। तो मैं आपको बोलूँगा कि इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना चाहिए, टेक्सटाइल कंपनी को भी हमें हल्के में नहीं लेना चाहिए। कंपनी अपना डेट भी घटा रही है, क्योंकि छोटी कंपनी है तो डेट होता है, तो कंपनी जो है अपनी डेट को भी घटा रही है। हालांकि बहुत ज़्यादा डेट नहीं है, थोड़ा बहुत है, ज़्यादा नहीं है। 15 से 20 करोड़ की तो कंपनी के पास रिजर्व भी है। कंपनी अपने रिजर्व को भी बढ़ाती है हर साल थोड़ा थोड़ा करके, जो प्रॉफिट आता है प्रॉफिट में से थोड़ा पैसा जो है रिजर्व में डाला जाता है। प्रमोटर्स के पास कुछ शेयर जो हैं प्लेज थे पहले, प्रमोटर्स ने उसको भी छुड़ाया है, तो ये भी कंपनी के लिए एक प्लस, प्लस पॉइंट है, है कि नहीं है? हाँ बिल्कुल है भाई, कंपनी के लिए इससे ज़्यादा प्लस पॉइंट क्या हो सकता है करके देख लो। तो ये भी कंपनी के लिए एक अच्छी खबर है। कंपनी का वीकनेस मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है कंपनी का वीकनेस।
कंपनी जो है कैपिटल जो जनरेट कर रही है प्रॉफिट उसको अच्छी तरीके से यूज़ नहीं कर पा रही है, इनसफिशेंट। उसके साथ साथ जो शेयर होल्डर फंड है उसको भी कंपनी ठीक से यूज़ नहीं कर पा रही, पिछले दो साल से गिर रहा करके। असेट जनरेशन, जो असेट जनरेट होता है उसका प्रॉफिट आर ओ ए मतलब रिटर्न ऑन एसेट जो बोला जाता है वो भी धीरे धीरे गिर रहा है। तो ये बताया जा रहा है कि भाई लास्ट टू ईयर से, लास्ट टू ईयर से, लास्ट टू ईयर से हो सकता है कि इस साल कंपनी, इस बार कंपनी इंप्रूव कर दे। पहले स्टॉक का प्राइस केवल कंसोलिडेट करता था, केवल कंसोलिडेट करता था, अब चलना स्टार्ट हुआ। हो सकता है कि जो पास्ट है वो कंपनी का अच्छा हो गया। जैसे मैं आपको बता दूं, बजाज फाइनेंस भी एक ऐसा टाइम था जहाँ पर सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट गिरता था, है कि नहीं, लेकिन आज के डेट में बजाज फाइनेंस चला गया लंबे समय में। तो हमें लंबे समय के लिए रखना है। देखो मैं ये स्टॉक खरीदने बेचने नहीं बोला हूँ, जानकारी के लिए, नॉलेज लेके रखने में क्या दिक्कत है भाई, कोई बुराई नहीं है। एक, एक एक्स्ट्रा कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन लेके रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितना ज़्यादा कंपनियों के बारे में इंफॉर्मेशन रखोगे उतना ज़्यादा अच्छा है।